हाय दोस्तों, RENU ACADEMY में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम प्रेममार्गी अर्थात इसे सूफी काव्य धारा भी कहते हैं, प्रेममार्गी भी कहते हैं, प्रेमाश्रयी शाखा भी कहते हैं। आज हम उसके बारे में अध्ययन करेंगे और आप लोग ध्यान से पढ़ना और मेरे चैनल पर जो नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम यहाँ पे चीज़ों को डिटेल में पढ़ते हैं और ट्रिक के द्वारा याद करते हैं, क्योंकि हम बहुत सारी चीज़ें पढ़ लेते हैं और हमें याद नहीं रहता। एग्ज़ाम में क्या होता है, हम रामचंद्र शुक्ल पढ़ लेते हैं, पांडे पढ़ लेते हैं, रामचंद्र तिवारी पढ़ लेते हैं, लेकिन हमें जब क्वेश्चन हमारे सामने आता है तो हमारा क्वेश्चन हो जाता है गलत। अगर हम इसी को क्या कर लें, थोड़ा सा ट्रिकी कर लें तो हमारा क्वेश्चन सही हो जाएगा और हम वही करते हैं, चीज़ों को ट्रिक के माध्यम से याद करते हैं। आज हम देखेंगे क्या है, सभी को पता है भक्तिकाल। भक्ति काल में दो शाखाएं थी, सगुण और निर्गुण। निर्गुण में भी दो शाखाएं थी और उसमें एक है ज्ञानाश्रयी, दूसरी है प्रेमाश्रयी। ज्ञानाश्रयी के अगर सर्वप्रमुख कवि पूछे तो हम कबीर को कहेंगे। प्रेम आश्रय में सर्व प्रमुख कवि पूछता है तो हम किसे कहेंगे, जायसी। मलिक मोहम्मद जायसी जो हैं वो प्रेममार्गी के सर्वप्रमुख कवि हैं, जिन्होंने पद्मावत जैसे महाकाव्य की रचना की। और यही प्रेममार्गी हम पढ़ेंगे। हमने निर्गुण काव्य धारा के कवियों को पढ़ लिया है। अगर आप नए हैं तो जाके वीडियोस में देख सकते हैं, हमने सभी कवियों के बारे में डिटेल, उनकी रचनाओं को ट्रिक से याद किया, उनकी पंक्तियों को याद कर लिया है। अब हम देखते हैं प्रेममार्गी। प्रेममार्गी क्या था, निर्गुण में क्या था, आत्मा को क्या मानते थे, आत्मा को पुरुष मानते थे और जो परमात्मा थी उसको क्या मानते थे, स्त्री मानते थे। नहीं, जो निर्गुण था, निर्गुण में था वो क्या था, परमात्मा को पुरुष, हाँ सही है, परमात्मा को पुरुष मानते थे। एक चीज आप लोग नोट कर लीजिए, लिख लीजिए, जो पुरुष था किसमें, निर्गुण में, किसमें, निर्गुण में आ, कि पुरुष किसको मानते थे ये लोग, आ, परमात्मा को मानते थे निर्गुण वाले। और स्त्री किसे मानते थे, आत्मा को मानते थे। स्त्री किसे मानते थे, आत्मा को मानते थे। कबीरदास जी कहते हैं ना, दुल्हन गावो मंगल चार, आज हमरे घर आए राजा राम भरतार, अहे राजा राम भरतार। तो उन्होंने क्या किया है, परमात्मा को क्या माना है, पुरुष माना है, और आत्मा क्या है, एक स्त्री है। लेकिन इस्लाम धर्म में क्या है, यहाँ पे प्रेममार्गी में क्या है, जो आ, जो यहाँ पे आत्मा है, जो आत्मा है वो क्या है? पुरुष है। आत्मा क्या है? पुरुष है, जबकि आत्मा यहाँ पे देख रहे हैं स्त्री है। और जो परमात्मा है, जो परमात्मा है उसमें वो परमात्मा है वो क्या है? यहाँ स्त्री है। क्या है? स्त्री है। जैसे आप पद्मावत पढ़ेंगे तो उसमें आप लोगों को दिखेगा पद्मावत में जो आ, पद्मावती है वो क्या है? आत्मा का प्रतीक है। वो क्या है? आत्मा का परमात्मा का, सॉरी परमात्मा का प्रतीक है। तभी जाके अलाउद्दीन ये जो रतन सेन है वो आ, वो किसके ये हैं, किसके प्रतीक है? वो आत्मा के प्रतीक है। तो आत्मा जाके परमात्मा में मिलती है। और अगर देखें तो इसकी सबसे पहले हम देखते हैं ये किसका प्रभाव था इसमें, इस्लाम धर्म का लगभग बारहवीं शताब्दी के आसपास। क्या है? बारहवीं शताब्दी के आसपास प्रेम मार्गी जो सूफी काव्य धारा है उसका उदय होता है। किसमें, कहाँ? भारत में। और इस्लाम, इसका इस पर जो प्रभाव देखा जाता है वो इस्लाम धर्म का है और आर्य का अद्वैतवाद भी इस पे दिखाई देता है। तो इस्लाम धर्म की जो दो शाखाएं थी, सरा और बेसरा। इस्लाम धर्म की कितनी शाखाएं? दो थी, सरा और बेसरा। सरा क्या थे? ये जो सरा लोग, सरा थे वो क्या थे? सनातनी थे। सरा क्या थे? सनातनी थे। लेकिन जो बेसरा थे वही सूफी कहलाए। ये क्या रहते थे? मस्त मौला। कैसे रहते थे? ये मस्त मौला फकीर की तरह रहते थे और यही क्या है? सूफी कहलाए। इस चीज़ को आप लोग नोट कर लेना। जो सूफी है वो बेसरा शाखा से संबंधित है। बेसरा शाखा ही क्या है? सूफी कहलाए। अब बेसरा में कितने हैं? चार संप्रदाय। कितने हैं? चार संप्रदाय हैं, पूछा जाता है। चारों के प्रवर्तक पूछता है तो आप लोग याद रख लीजिए। पहला है चिश्ती संप्रदाय, सुहरावर्दी संप्रदाय, कादरी संप्रदाय, नक्शबंदी संप्रदाय। इसके प्रवर्तकों को पूछा गया है। इसमें जो है मोइनुद्दीन चिश्ती, ये सब मैंने भारत के प्रवर्तकों को लिखा है, भारत के ही प्रवर्तकों को पूछा जाता है। तो मोइनुद्दीन चिश्ती, यहाँ पे चिश्ती लिखा है तो आप लोग ध्यान रख लेना कि यहाँ चिश्ती संप्रदाय है तो यहाँ नाम में भी क्या है? चिश्ती है, मोइनुद्दीन चिश्ती। सुहरावर्दी संप्रदाय है तो इसके कौन है? सुर्ख पोश हैं। सुर्ख पोश, इसको मैंने याद कर लिया था। वर्दी क्या है? एक पोशाक है। वर्दी क्या है? एक पोशाक ही तो है, हम पहनते हैं ना वर्दी, तो वही है ना, वर्दी क्या है? एक पोशाक है, तो सुर्ख पोश हो जाएगा। और क्या है?
कादरी मोहम्मद गौस। कादरी संप्रदाय के कौन है प्रवर्तक भारत में? मोहम्मद गौस हैं। कौन है? गौस हैं। मैंने याद कर लिया था, गौस को क्या कर लिया था? धौस कर लिया था। जो लोग धौस करते हैं उनकी कद्र नहीं होती। जो लोग बहुत धौस जमाते हैं अपना, बहुत शासन लगाते हैं, कहते हैं, फिर उनकी क्या होती? कद्र नहीं होती। मतलब कादरी संप्रदाय का हो जाएगा मोहम्मद गौस। नक्शबंदी हैं, नक्शबंदी के हो जाएंगे मोहम्मद अली और ये बिस्मिल्लाह बेरंग करके हैं, तो हमने सिर्फ बेरंग लिख दिया है, मोहम्मद अली और बेरंग। नक्शबंदी कौन है? मोहम्मद अली और बेरंग है। यहाँ पूछ लेता है शब्द, मूल शब्द, मतलब सूफी जो शब्द है उसकी उत्पत्ति कैसे हुई। तो सभी का अपना अलग अलग सबका तर्क था। यहाँ पे क्या है, जो शब्द हैं उसका अर्थ क्या है उसको हम याद रखेंगे, क्योंकि पूछता है एग्जाम में। सूफ शब्द का अर्थ क्या है? ऊन। अब आप सब देख रहे हैं सूफ में ऊ की मात्रा है तो ऊन कर लो, सूफ का ऊन हो जाएगा। सोफिया क्या है? सोफिया को बहुत ज्ञान था, ऐसे याद कर लेंगे, सोफिया एक लड़की, उसको बहुत ज्ञान था, तो सोफिया का अर्थ हो जाएगा ज्ञान। सफ का अर्थ है पंक्ति, सफ का अर्थ है क्या? पंक्ति। पंक्ति कैसी होनी चाहिए? सफ होनी चाहिए, मतलब साफ होनी चाहिए। पंक्ति कैसी होनी चाहिए? साफ होनी चाहिए, इधर उधर बच्चे नहीं होने चाहिए, साफ होनी चाहिए। और सफा पवित्र, जहाँ पे सफा मतलब बहुत सफाई रहती है वो स्थान कैसा? बहुत पवित्र माना जाता है। मंदिरों में आप देखेंगे क्या रहता है? बहुत सफाई रहती है, मतलब सफा पवित्र, सफा क्या हो जाएगा? पवित्र हो जाएगा। और सूफा हो जाएगा चबूतरा। सूफा को मैंने याद किया था, जब फूफा आते हैं घर पे, फूफा आते हैं तो उनको चबूतरा, पहले क्या था, पहले तो चेयर वेयर रहती नहीं थी, कुर्सी रहती नहीं थी, तो उनको चबूतरा मतलब चबूतरे पे बैठा दिया जाता था। जब सूफा मतलब फूफा आते थे तो चबूतरा पे बैठा दिया जाता था, तो सूफा का अर्थ हो जाएगा चबूतरा। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है। इसमें कितने क्या थे? चार मुकाम थे, चार अवस्थाएं थी और चार दशाएं। मतलब कोई अगर सूफी फकीर है और वो बेसरा संप्रदाय, बेसरा से है, तो उसको कितने मार्गों से गुजरना पड़ता था? चार बार। कितने थे? चार। क्या होता था? शरीयत होता था, शरीयत, तरीकत, हकीकत, मारिफत। ये बहुत पूछता है, इसका क्रम लगाने के लिए पूछता है, इधर उधर करके दे देता है। तो याद कर लो, सात हम, क्या है? सात हम। सात से हो जाएगा शरीयत, ता से हो जाएगा तरी तरीकत, और हा से हो जाएगा हकीकत, माँ से हो जाएगा मारिफत। इसके अलावा कुछ पूछता है तो मतलब गलत है।
सात हम, क्या याद करना है? सात हम, शरीयत, तरीकत, हम, हकीकत और मारिफत। ये हो गया। अब शरीयत का अर्थ आप लोग सोचें कि क्या होगा, तो शरीयत का जो अर्थ होता है यही आ, होता है आचरण। हमने क्या लिखा है? आचरण होता है। फिर तरीकत क्या है? उपासना, मतलब पहले अपने आचरण को सही किया जाता है आ, और इसके बाद क्या होता है? उपासना, भगवान की उपासना की जाती है। हकीकत में क्या होता है? उसे सत्य बोध हो जाता है। हकीकत में क्या होता है? हकीकत का मतलब ही होता है सत्य, तो सत्य बोध हो जाता है। मारिफत में उसे क्या होता है? सिद्धावस्था मिल जाती है, मतलब आत्मा क्या है? परमात्मा में मिल जाती है। इसका भी यही अर्थ है नासूत। अब पूछता है शरीयत का, यहाँ पे दशाएं क्या होगी, तो शरीयत हो जाएगा। शरीर में नासूत को नाखून कर लिया था मैंने, शरीर में नाखून होते हैं। तरीयत, तरीकत जो होता है, तकिया कैसा होना चाहिए? मलमल होना चाहिए। तकिया तरीयत कैसा होना चाहिए? मलमल होना चाहिए। हकीकत मतलब हकीकत जरूर सबकी होती है, सबकी अपनी अपनी हकीकत जरूर होती है, जबरूत हो जाएगा। और मारिफत है लाहूत, अगर किसी को मार दो तो लहू लुहान हो जाता है, अगर किसी को मार दो तो लहू लुहान हो जाता है। फिर से देख लो, शरीयत सात हम, शरीयत तरीकत हकीकत मारिफत हो जाएगा। इसके बाद आचरण उपासना सत्यबोध सिद्धावस्था नासूत मलकूत जबरूत लाहूत। मुझे लगता है आप लोगों को ये चार दशाएं, चार आ, चार मुकाम और चार दशाएं याद हो गई होंगी। अगर नहीं याद होती है तो आप लोग इसे फिर से देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.